सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम HTML, CSS और JavaScript की हेल्प से एक Analog Clock बनाने की फंक्शनैलिटी का इम्प्लीमेंटेशन करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पर एक फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं क्लॉक के नाम से अपने डेस्कटॉप पे, और उसके बाद इस फोल्डर को हम क्या करेंगे, वीएस कोड में ओपन कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ से फाइल पे चलेंगे और यहाँ से ओपन फोल्डर, और डेस्कटॉप पे हमने फोल्डर बनाया, इसको हमने क्या किया, ओपन कर लिया। ठीक, अब इस फोल्डर में हम क्या करेंगे, एक index.html नाम की फाइल बनाई। ठीक है, ये क्या है, इंडेक्स फाइल है, और यहाँ पे हम इसको स्ट्रक्चर दे देते हैं HTML का। ठीक है, कंट्रोल एस। अब इसको यदि हम यदि रन करते हैं तो ये बिल्कुल हमारी ब्लैंक इंडेक्स पेज है। ठीक है, तो इसी पे हम क्या करेंगे, एक Analog Clock बनाएंगे। ठीक है, जब भी हम कोई फंक्शनैलिटी इंप्लीमेंट करते हैं तो हमें तीन चीजों की नीड होती है, एक तो HTML, दूसरा CSS और तीसरा JavaScript. ठीक है, तो हमें क्या करना होगा, दो फाइल और इस पेज पे भी लिख सकते हैं और सेपरेट फाइल भी बना सकते हैं। तो जब भी हम कोई कोड लिखते हैं तो उसको ऑप्टिमाइज करके ही लिखना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, सेपरेट पेज बना लेते हैं, एक CSS का और दूसरा JavaScript को बना लेते हैं index.js के नाम से। ठीक है, तो तीन फाइल हमने बना ली, एक हमारा HTML file हो गया, एक JS file और तीसरा CSS file. ठीक है, फाइल तो हमने बना ली। अब इन फाइल को हमें क्या करना पड़ता है, index.html page पे हमें लिंक करना होता है। तो लिंक करने के लिए सिंपली हम लिंक टैग का यूज कर लेंगे और रिलेशन बता देंगे हमारा क्या रिलेशन है, स्टाइल शीट, और उसके बाद हम href में उसका लिंक दे देते हैं। तो बता देते हैं कि कहाँ है, तो ये हमारे एक ही फोल्डर में पड़ा हुआ है। तो हम क्या कहते हैं, style.css। उसी प्रकार से हमें स्क्रिप्ट फाइल भी लिंक करानी है। ठीक है, तो कंट्रोल सी और यहाँ पे कंट्रोल we और यहाँ पे हम JavaScript टेक्स्ट या JavaScript होता है, और उसके बाद यहाँ पे index.js, दोनों फाइल को हमने क्या किया, लिंक करवा दिया। ठीक, अब देखिए, अब हम चलते हैं बॉडी में, और बॉडी में जो भी हमें कंटेंट दिखाना होता है हम क्या करते हैं, उसका कोड हम बॉडी सेक्शन में लिखते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, देखिए डिव और आईडी दे देते हैं, इसको हम किस नाम से आईडी देते हैं, क्लॉक कंटेनर दे देते हैं। इस डिव के अंदर हम तीन चीज रखते हैं, क्या क्या, आवर, मिनट और सेकंड। ठीक है, इससे हम क्या करेंगे, जो हमारी Analog Clock है, तो Analog Clock में हमारे पास तीन हैंड्स होते हैं, कौन कौन से, एक आवर का होता है, एक मिनट का होता है, एक सेकंड का होता है। ठीक है, तो उसके लिए तो div ID equal to hour, ठीक है, और कंट्रोल सी, और हम उसको एक को मिनट रख देते हैं, दूसरे को सेकंड।
देखिए आवर, मिनट और सेकंड, इतना काम हमने कर दिया, यानी HTML में बस हमें इतना ही कोड राइट करना है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, CSS में चलेंगे, ठीक है। इस क्लॉक कंटेनर नाम की आईडी को क्या करेंगे, टारगेट करेंगे। तो कंट्रोल सी यहाँ से कर लेते हैं और जब भी हम आईडी को टारगेट करते हैं तो हैश का यूज करते हैं, ठीक है। कंट्रोल वी और उसके बाद करली ब्रैकेट ओपन, ठीक, कंट्रोल एस। अब देखिए सबसे पहले इसका हम पोजीशन सेट कर लेते हैं। तो पोजीशन हमारा क्या रहेगा, रिलेटिव कर देते हैं, ठीक। उसके बाद मार्जिन ऑटो, ठीक। उसके बाद हाइट और विड्थ इसकी सेट कर देते हैं, ठीक है। क्लॉक कंटेनर की हाइट हम क्या करते हैं, vertically forty V H, vertically height, ठीक है, और विड्थ फोर्टी वी एच, ठीक है। उसके बाद बैकग्राउंड साइज इसको हंड्रेड परसेंट और इसको हम क्या कर देते हैं, इंपॉर्टेंट कर देते हैं, कंट्रोल एस। अब देखिए उसके बाद हम क्या करते हैं, एक इमेज लगाएंगे, किसका, Analog Clock का, ठीक है। तो बैकग्राउंड और इसमें हम यूआरएल दे देते हैं, तो तो अभी हमारे पास इमेज नहीं है, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है, किस नाम से, इमेज नाम से, ठीक है। ठीक है, तो डाउनलोड करने के लिए हम चलेंगे Google पे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पे clock without hands PNG transparent, क्योंकि हैंड्स तो हम खुद बनाएंगे, ठीक। तो इसको हम क्या करते हैं, यहाँ से हम करते हैं डाउनलोड, सेव इमेज एज, और जो डेस्कटॉप पे हमने फोल्डर बनाया है इमेज नाम का, इसी में हम इसको डाउनलोड करा लेते हैं, सेव कर लेते हैं क्लॉक, ठीक है। अब ये इमेज हमारी सेव हो चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, सिंपली इमेज और उसके बाद क्लॉक डॉट पी एन जी, ठीक है, कंट्रोल एस, और इसको जैसे ही हम रन करते हैं ओपन विथ लाइव सर्वर, तो देखिए हमें इमेज डिस्प्ले होगी, ठीक है। ये इमेज हमारी डिस्प्ले हो रही है, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे, अब आवर, मिनट एंड सेकेंड का हम हैंड्स लगाएंगे, ठीक है। तो देखिए उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, देखिए CSS लिखेंगे तो हम सबसे पहले पिक करते हैं आवर, मिनट एंड सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ स्टाइल डॉट सी एस एस पे चलते हैं और यहाँ पे देखिए हैश आवर कोमा देखें हैश मिनट कोमा देखें हैश सेकंड, ठीक है। या तीनों को एक साथ, यदि हमें तीनों में एक ही CSS लिखनी होती है तो हम क्या करते हैं, कॉमा सेपरेटेड तीनों आईडी को टारगेट कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद पोजीशन, इसका पोजीशन हम क्या रख देते हैं, एब्सोल्यूट, ठीक। उसके बाद बैकग्राउंड ब्लैक कर देते हैं, ठीक। उसके बाद बॉर्डर रेडियस, तीनों का हम क्या करते हैं, बॉर्डर रेडियस टेन पिक्सल कर देते हैं, बॉर्डर रेडियस टेन पिक्सल, ठीक। ट्रांसफॉर्म ओरिजिन कर देते हैं, टी ट्रांसफॉर्म ओरिजिन, और इसको हम कर देते हैं बॉटम, ठीक है। अब देखिए कंट्रोल एस करते हैं, अभी हमें कुछ भी इफेक्ट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ठीक है, आवर को पिक करते हैं, आवर को डिजाइन करेंगे, ठीक है। देखिए हैश आवर, इसमें हमें क्या करना पड़ा है, कुछ डिफरेंट CSS लिखनी है, ठीक है। तो देखिए विड्थ हम इसकी आवर की कर देते हैं 1.8%, ठीक। कंट्रोल एस, हाइट, हाइट हम कर देते हैं 25% इसकी, टॉप से 20% इसको डाउन कर देते हैं, 20% डाउन, उसके बाद कंट्रोल एस, उसके बाद लेफ्ट से थोड़ा सा हमें इसको सेट करना पड़ता है, तो सेट कर देते हैं 48.9%, ठीक। उसके बाद ओपासिटी, मतलब उसको कितना हमें दिखाना है, तो हम क्या करते हैं इसको 0.8 कर देते हैं, कंट्रोल एस। अब देखिए अब हमारी आवर्स की सुई डिस्प्ले होने लगी, ठीक है। अगर हम इसको साइड बाय साइड कर देते हैं तो हमें डिस्प्ले होगा, दिखेगा। इसको हम ऐसे सेट कर लेते हैं, ठीक है। आवर हो गया हमारा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब मिनट को टारगेट करेंगे, ठीक, हैश मिनट, ठीक है। अब देखिए इसकी भी width, height, top, left, opacity set कर देते हैं, ठीक है। कंट्रोल सी और यहाँ पे वी, कंट्रोल एस आदि करेंगे तो दोनों सेम हो, लेकिन अब मिनट की सुई हम क्या करते हैं, विड्थ इसकी थोड़ी सी बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो इसका 1.8 था तो हम इसका 1.6 कर देते हैं, ठीक है, कंट्रोल एस। उसके बाद हाइट, अब मिनट की हाइट को हम बढ़ा देते हैं, ठीक है, क्यों? क्योंकि मिनट की सुई बड़ी होती है किससे, आवर की सुई से, ठीक है। मिनट की सुई हमारी बड़ी हो गई, ठीक है, तो इसको 30 कर देते हैं। उसके बाद टॉप से इसको हम कर देते हैं 20% और इसको टॉप से हमारा ये 25%, ये 25 रहेगा और इसको 20 कर देते हैं, कंट्रोल एस, ठीक है। आप देखिए टॉप से 20 और ये टॉप से हमारा आवर को 25 कर दिया हमने, इसको 20 कर दिया, ठीक है। और लेफ्ट ठीक है और ओपासिटी ठीक है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, सेकंड को टारगेट करते हैं, कंट्रोल सी कंट्रोल वी और यहाँ पे सेकंड देख लेते हैं, सेकंड की आईडी क्या है हमारी, सेकंड ये, ठीक है। तो सेकंड को हम क्या करते हैं, इसको और थोड़ी सी, तो इसको 1% कंट्रोल एस, जो हाइट है इसको हम थोड़ा सा और बढ़ा कर देते हैं, तो इसको हम कर देते हैं 40%, ठीक। और इसको टॉप से टेन परसेंट कर देते हैं और लेफ्ट से उनचास पॉइंट टू फाइव कर देते, कंट्रोल एस करते रहें। अभी ठीक है हमारा, और ओपासिटी ठीक है, कंट्रोल एस। तीनों हैंड्स को क्या कर लिया, डिजाइन कर लिया। अब हमारी बारी आई किसकी, JavaScript राइट करने की, ठीक है। JavaScript में चलते हैं और उसका कोड हम लिखते हैं। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, सेट इंटरवल फंक्शन होता है, क्या करेगा, हर सेकंड हमें इस टिक टिक टिक, यानी हर सेकंड हमें अपने क्लॉक को चलाना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यूज सेट इंटरवल फंक्शन का यूज करेंगे, ठीक है, सेट इंटरवल, ठीक। और यहाँ पे हम इंटरवल कितने सेकंड में हमें चलाना है, तो इंटरवल हमें देना होता है, ठीक है। तो एक हजार मिली सेकेंड इक्वल टू एक सेकेंड होता है। तो हमने यहाँ पे दे दिया कब चलाना है हमें, हर सेकेंड उसको चलाना है, ठीक है। अब देखिए d equal to new date, तो इस डी में क्या हो जाएगा, हमारा स्टोर हो जाएगा डेट, ठीक है। अब डी से हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम आवर निकालेंगे, मिनट निकालेंगे और सेकंड निकालेंगे, ठीक है। तो देखिए H R hour equal to D dot get hours, ठीक है, आवर्स निकल गया। अब मिनट निकालने के लिए minute equal to D dot get minute, उसके बाद सेकंड निकालेंगे equal to D dot get seconds, ठीक है। हमने मिनट, आवर और सेकंड निकाल लिया। अगर हम इसको यहाँ पे इंस्पेक्ट करेंगे तो देखिए कंसोल पे चलेंगे और सोर्स पे चलते हैं और जो हमारी JavaScript की फाइल है इसको हम मैक्सिमाइज करते हैं और जो JavaScript की हमारी फाइल है यहाँ पे हम क्या करते हैं, डीबगर लगा देते हैं, ठीक है। कंट्रोल एस करते हैं और फिर से इंस्पेक्ट करते हैं। यहाँ पे जेएस हमारी फाइल लिंक नहीं हुई है लग रहा है, इंडेक्स डॉट जेएस, और यहाँ पे इंडेक्स डॉट HTML पे चलते हैं, रिलेशन, ओके सॉरी, यहाँ पे हमें स्क्रिप्ट टैग का यूज करना होता है, स्क्रिप्ट, और यहाँ पे S R C C equal to index dot J S, ठीक है, कंट्रोल एस। अब देखिए अब यदि हम रन करेंगे तो अब हमें वो फाइल दिखेगी, हाँ ठीक है। तो हमने यहाँ पे डिबगर लगाया था, इसमें हमारी डी में फुल डेट आ गई, उसके बाद आवर में आवर आ गया जो भी अभी हमारा समय हो रहा है, ठीक। उसके बाद मिनट आ गया, ठीक है, जो भी हमारा अभी मिनट करंट है, उसके बाद सेकंड आ गया, ठीक है, पैंतालीस, ठीक है। अब ये क्या करेगा, अगर हम यहाँ से हर सेकंड ये क्या करें, सेट इंटरवल हमने टाइम यहाँ पे दे रखा है कि कब चलाना है, तो हर सेकंड हमारा ये कॉल होता रहेगा और हम करंट वैल्यू गेट करते रहेंगे, ठीक है। तो अभी हमारा कोई भी फंक्शनैलिटी परफॉर्म नहीं कर रही है, ठीक है। तो हम चलते हैं आगे कोड लिखते हैं, ठीक है। देखिए सी इंडेक्स डॉट जीएस पे चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे देखिए जो हमारा क्लॉक है, मतलब कि जो सुई, घड़ी की सुई है, अगर एक बार चक्कर लगाती है तो कितने डिग्री घूम जाती है, 360, यानी 360 डिग्री घूम जाती है। तो 360 डिग्री घूमती है तो, तो हमारा कितना, यानी एक से लेके 12 तक चलती है, ठीक है, शून्य से लेके 12 तक। तो यदि हम 360 में 12 का भाग देंगे तो कितना आएगा, 30, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी कितना डिग्री का कोण बनाती है घड़ी की सुई, 30 डिग्री। और उसके बाद जो सेकंड की सुई है यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना डिग्री का होता है, 6 डिग्री का, 6 degree, 6 degree, 6 degree, 6 degree, 6 degree, यानी छह पांचे तीस, यानी 12 से लेके 1 के बीच में जो दूरी होती है कितने की, 30 डिग्री का कोण बनाता है, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए रोटेट कितना हमें करवाना है, जो हमारी मिनट की सुई है, घड़ी सेकंड की सुई है और आवर की सुई है, उसको कितना रोटेट करवाना है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं एच आर यानी आवर रोटेशन इक्वल टू, ठीक है। तो हम देखिए तीस, थर्टी मल्टीप्लाई एच आर, जो भी हमारा आवर्स निकलेगा, ठीक है, और plus minute divide by two, तो ये क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा हमारे करंट टाइम से, ठीक है। ये हमने किया क्या, आवर का रोटेशन हमने बता दिया, ठीक। अब देखिए उसके बाद, उसके बाद हम क्या करेंगे, मिनट का रोटेशन बताएंगे कि मिनट को हमें कितना रोटेट करवाना है, मिनट वाली सुई को हमें कितना रोटेट करवाना है, इक्वल टू, ठीक है। तो मिनट वाली सुई को हमें छह से मल्टीप्लाई करना है, क्यों, क्योंकि जब एक बार रोटेट होगा तो वो कितने डिग्री का कोण बनाएगा, छह डिग्री का, ठीक है। तो छह मल्टीप्लाई बाई जितना भी हमारा मिनट आया है उससे, ठीक है। उसके बाद second rotation equal to six multiply by second, ठीक है। अब देखिए मिनट और सेकंड की सुई हमारी सेम डिग्री पे मूव होती है, यानी एवरी सेकंड छह डिग्री चलती है। अब हमें सेट भी तो करना है, तो देखिए एक हमारे पास ट्रांसफॉर्म CSS में प्रॉपर्टी होती है, तो हमारा किसमें सेट करेंगे, जो हमारा हमने आईडी दी है, ठीक है, आवर। तो देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, इंडेक्स डॉट जीएस में hour dot style dot transform equal to rotate, कितना रोटेट करवाना है ये हम बता रहे हैं उसको, ठीक है, डॉलर करली ब्रैकेट और उसके बाद एच आर रोटेशन और उसके बाद हमें ये डिग्री, ठीक है, और यहाँ पे सेमी कोलन कंट्रोल एस, ठीक। देखिए आवर की सुई हमारी मूव हो चुकी है, ठीक है। अब हमें किसको मूव करवाना है, मिनट और सेकंड को, ठीक है। तो यहाँ पे आवर हो गया, अब मिनट को, मिनट, और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, मिनट रोटेशन, कंट्रोल एस करते हैं। देखिए मिनट की सुई भी हमारी रोटेट हो चुकी है। उसके बाद अब सेकंड, सेकंड रोटेशन, और यहाँ पे second rotation, control S. देखिए घड़ी की सुई भी हमारी चलने लगी, घड़ी की सुई हमारी चलने लगी, सेकंड वाली भी, control S shift alt F, ठीक है, कंट्रोल एस। अब इसको मैक्सिमाइज करते हैं, ठीक है। अब देखिए जो घड़ी की सुई हमारी प्रॉपर चल रही है। सो फ्रेंड्स, तो हमने क्या किया, सबसे पहले हमने इंडेक्स पेज पे हमने HTML का स्ट्रक्चर क्रिएट किया, उसके बाद हमने बॉडी सेक्शन में एक कंटेनर बनाया, ठीक है, जिसके अंदर के हम आवर, मिनट और सेकंड्स के एंड्स को रखेंगे, ठीक है। और उसके बाद क्लॉक कंटेनर को हमने सबसे पहले पिक किया, उसके बाद हमने यहाँ पे क्या किया, उसको डिजाइन किया, पोजीशन दिया, मार्जिन सेट किया, हाइट सेट की, विड्थ सेट की, बैकग्राउंड साइज सेट की, बैकग्राउंड इमेज हमने उसका सेट किया, ठीक है। उसके बाद आवर, मिनट और सेकंड में हमने कुछ CSS लिखा, फिर आवर, मिनट और सेकंड के एंड्स को हमने क्या किया, डिजाइन किया, ठीक। उसके बाद हमने JavaScript में उसकी फंक्शनैलिटी को इंप्लीमेंट करने के लिए एक सेट इंटरवल नाम का फंक्शन होता है जो एवरी सेकंड चलता है, और हमने उसको बता दिया कि कब चलना है। यदि हम एक सेकंड पे उसको मूव करवा रहे हैं तो हमने यहाँ पे टाइमिंग दे दी एक सेकंड, ठीक। अब यहाँ पे हमने करंट डेट निकाल ली, उसके बाद उस डेट से हमने आवर निकाल लिया, मिनट निकाल लिया, सेकंड निकाल लिया। उसके बाद हमें बता, हमने उसे सेट करवाया कि हमें उसे कैसे रोटेट करवाना है, कितना रोटेट करवाना है आवर को, कितना रोटेट करवाना है मिनट को, कितना रोटेट करवाना है सेकंड को, इतना निकाल लिया। उसके बाद हमने क्या किया, ट्रांसफॉर्म जो हमारी प्रॉपर्टी होती है CSS में, और उसमें हमने क्या किया, सेट करवा दिया कि आवर वाली हैंड्स को कितना रोटेट करना है, मिनट वाली हैंड्स को कितना रोटेट करना है और सेकंड वाली हैंड्स को कितना रोटेट करना है। सो फ्रेंड्स, ये बहुत ही सिंपल और इजी है। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूं कि Analog Clock design करने में कोई भी प्रॉब्लम्स क्रिएट नहीं हुई होगी। यदि फिर भी कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है या फिर कोई डाउट्स रह जाते हैं तो आप comment section में अपनी कमेंट ड्रॉप कर सकते हैं, मैं जल्द से जल्द रिप्लाई करने का प्रयास करूंगा।